नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं कन्या राशि के जातकों के लिए एक विशेष वीडियो लेके आई हूँ, जिसका विशेष ये है कि देवगुरु बृहस्पति व शनि महाराज की मकर राशि में युति होने जा रही है 20 नवंबर 2020 से, जो कि चलेगी 6 अप्रैल 2021 तक। इस युति का प्रभाव कन्या राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। मैं आपको जो एक गुरु व शनि की युति बता रही हूँ, वो मैं आपकी चंद्र राशि के आधार पर बता रही हूँ। अगर आपकी चंद्र राशि कन्या है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। जैसे देखिए, आपके सम्मुख ये कन्या राशि की कुंडली है कि जहाँ चंद्रमा लिखा है वहाँ पर छः नंबर का अंक लिखा हुआ है। इसी प्रकार अगर आपकी जन्म कुंडली में भी जहाँ चंद्रमा लिखा है, अगर वहाँ छः नंबर का अंक लिखा है तो आपकी कन्या राशि बनती है और आप ये वीडियो देख सकते हैं। अगर हम गुरु व शनि की युति से पहले की व्यवस्था की बात करें कि उससे पहले गुरु व शनि क्या चल रहे थे, तो 5 नवंबर 2019 से देवगुरु बृहस्पति आपके चौथे भाव में चल रहे थे धनु राशि में। देवगुरु बृहस्पति जब धनु राशि में आपके चौथे भाव में बैठे थे और उनकी पहली दृष्टि थी एक, दो, तीन, चार, पाँच आपके अष्टम भाव पर, छः, सात उनकी सातवीं दृष्टि थी आपके दशम भाव पर, आठ, नौ और उनकी नौवीं दृष्टि थी आपके बारहवें भाव पर। हमारी कुंडली में अष्टम भाव होता है बाधाओं का, अपमान का, निंदा का, भय का, मुसीबतों का। उस पे आपके सुख भाव के स्वामी, क्योंकि सुख के भाव में धनु राशि आती है, सुख का भाव के स्वामी आपके अष्टम भाव को देख रहे थे, यानी हमारे सुख में बाधा आ रही थी और हमारी हर काम में प्रॉब्लम आ रही थी। इसी प्रकार द्वादश भाव होता है हमारा खर्चों का, कि हमारे खर्चे अधिक होना, हमारी व्यर्थ की यात्राएँ होना, इधर उधर निरर्थक घूमना, खर्चे ज़्यादा होना, हेल्थ की प्रॉब्लम होना। तो गुरु की दृष्टि वहाँ भी थी, यानी गुरु जो यहाँ पे चौथे भाव में बैठे थे वो एक तो अष्टम भाव से दृष्टि संबंध कर रहे थे और एक बारहवें भाव से दृष्टि संबंध कर रहे थे। तो ये गुरु जो है, गुरु की प्लेसमेंट गलत थी, गुरु अशुभ थे हमारे लिए, हमारे जीवन में मुसीबतें ला रहे थे, हमारे कामों में बाधाएँ दे रहे थे, व्यापार में हानि हो रही थी, जॉब में प्रॉब्लम हो रही थी। कई लोग काफ़ी लंबे समय से कन्या राशि के जातक जॉब बदलने की सोच रहे थे, या कईयों को व्यापार में लगातार हानि हो रही थी, वो सोच रहे थे व्यापार कब सही ढंग से चलेगा। और कई लोगों को अपनी जो जगह थी जहाँ पे वो रहते थे उस जगह को भी छोड़ना पड़ा, क्योंकि गुरु जब चौथे भाव में गोचर करते हैं तो वो आपकी जो वर्तमान जगह होती है उस जगह को छुड़वा भी देते हैं। लेकिन अब देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम भाव में आ जाएँगे 20 नवंबर 2020 से। देवगुरु बृहस्पति दूसरे, पांचवें, सातवें, नौवें और ग्यारहवें भाव का फल देते हैं, तो वो दूसरे भाव में आ जाएँगे। और हम शनि महाराज की बात करें तो शनि महाराज फल देते हैं तीन, छः, ग्यारह का, लेकिन शनि महाराज इस समय पंचम भाव में चल रहे हैं और मकर राशि के हैं और सौ राशि के हैं।
अगर कोई भी ग्रह अपनी स्वराशि में होता है तो उस भाव को बिगाड़ता नहीं है। लेकिन अभी तो शनि महाराज थोड़े अकेले थे, क्योंकि शनि महाराज थोड़े नेगेटिविटी वाले ग्रह हैं। शनि महाराज के बारे में कहा जाता है क्योंकि शनि, सूर्य, राहु ये ऐसे ग्रह हैं कि किसी भाव से अगर संबंध रखते हैं तो उस भाव से जुड़े फलों में कमी कर देते हैं। इसी प्रकार शनि महाराज अगर पंचम भाव में अकेले बैठे थे तो आपके प्रेम संबंधों में कुछ प्रॉब्लम, संतान को लेके प्रॉब्लम, इस प्रकार कुछ ना कुछ पैसे की कमी, क्योंकि पंचम और नवम भाव से धन का भी विचार किया जाता है। तो शनि महाराज कुछ ना कुछ अपनी, क्योंकि शनि महाराज में क्या होती है, सिकोड़ने की प्रवृत्ति होती है, जहाँ पे भी जाते हैं, जहाँ इफेक्ट देते हैं उस चीज में कमी कर देते हैं। और गुरु की क्या आदत होती है, गुरु जहाँ जाता है उस चीज की वृद्धि कर देता है। गुरु जो आपके पंचम भाव में आएंगे तो पंचम भाव के फलों की वृद्धि कर देंगे। दोनों ग्रह की अलग अलग फितरत है, गुरु वृद्धि करने वाले ग्रह हैं और शनि जो है कमी करने वाले ग्रह हैं। अब क्या शनि महाराज यहाँ पर मकर राशि में है। अब देवगुरु बृहस्पति जो कि पंचम भाव का अच्छा फल देते हैं वो यहाँ आ गए और उनके आने से एक बात यह भी हुई कि शनि अपनी मकर राशि में स्वराशि के थे और उसी मकर राशि में देवगुरु बृहस्पति नीच के हो गए। तो यहाँ पे नीच भंग राजयोग बन गया। उस नीच भंग राजयोग के बनने से क्या हुआ कि पंचम भाव और आपका बली हो गया। शनि जो आपको पहले नेगेटिविटी दे रहे थे, अब वो गुरु के आने से नीच भंग राजयोग के साक्षी हो गए। तो गुरु और शनि अब पंचम भाव में आपका नीच भंग राजयोग बना रहे हैं। तो कन्या राशि के जातकों के लिए अब ये जो 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक का समय है वो काफी अच्छा जाएगा कैरियर के हिसाब से। सबसे पहले हम देखें कि गुरु का प्रभाव क्या होगा। गुरु आपको देंगे सुख और आनंद आपके, क्योंकि चतुर्थेश आपके पंचम में आ गया, आपके सुखों में वृद्धि होगी और घर में अच्छा वातावरण होगा, घर में टेंशन वगैरह खत्म होगी। साथ ही कईयों के घर में संतान का जन्म हो सकता है और जो नवविवाहित दंपत्ति संतान प्लान करना चाहते थे उनको संतान सुख मिल सकता है। अब ये पंचम भाव जो होता है उसे विद्या, बुद्धि, संतान, हमारी सूझबूझ का विचार करते हैं। तो जब दो बड़े ग्रह गुरु और शनि जैसे ग्रह पंचम भाव से कनेक्टिविटी करके नीचभंग राजयोग बना रहे हैं तो आपकी सोच अच्छी होगी, आपके डिसीजन सही होंगे। इस 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक के बीच में आप जो भी डिसीजन लेंगे, चाहे अपनी जॉब के बारे में या कैरियर के बारे में, जो कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेंगे तो वो निर्णय काफी अच्छा होगा, ठहराव लिए होगा वो निर्णय। आप सारी बातों को अच्छी तरह सोचे विचारेंगे तब उस निर्णय को लेंगे तो वो आपके लिए पॉजिटिव होगा। साथ ही गुरु की दृष्टि और शनि की दृष्टि आपके लाभ भाव पर है और शनि की दृष्टि आपके धन भाव पर भी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, धन भाव में शनि अपनी उच्च राशि को देख रहे हैं। तो ये समय जो है धन के हिसाब से काफी अधिक पॉजिटिव है। हर काम में सफलता का संकेत इस समय दे रहा है। गुरु और शनि दोनों मिलकर आपको कामों में सफलता दे सकते हैं। आप अगर गवर्नमेंट जॉब में थे या प्राइवेट जॉब में भी थे और आपकी लंबे समय से कोई प्रमोशन या इंक्रीमेंट रुकी हुई थी तो इस अवधि में आप कन्या राशि के जातक हैं, आपको इसका लाभ मिल सकता है। और आप अगर जॉब बदलना चाहते हैं तो आप जॉब भी बदल सकते हैं, क्योंकि आपका पंचम और नवम भाव एक्टिव हो गया। मैंने आपको बताया था जब भी जॉब बदलनी हो तो पंचम और नवम भाव में अगर कोई ग्रह संबंध करते हैं तब आपको लिए जॉब बदलने का समय अच्छा है। और इस समय आप जॉब बदलेंगे तो आप ज़्यादा पैसे की जॉब में स्विच ओवर कर सकते हैं। व्यापार की बात करें तो व्यापार में अब वाकई समय ऐसा आ गया है कि आप इस समय जो व्यापार में निवेश करेंगे या कोई प्रोजेक्ट बनाएंगे, जैसे हो सकता है 2020 का कोई आपका ड्रीम प्रोजेक्ट हो, तो इस समय उसको शुरुआत करने का समय बहुत बेहतरीन है।
और हम बात करें विवाह योग्य नवयुक्त नवयुक्तियों की तो उनके विवाह का समय के लिए काफ़ी अच्छा गोचर है, क्योंकि यहाँ पर देखिए शनि की दृष्टि सप्तम भाव पर है, एक, दो, तीन, और गुरु की दृष्टि लगन पर है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। जब गुरु और शनि लगन और सप्तम भाव से संबंध करते हैं तो विवाह का समय आता है। तो कन्या राशि के जो विवाह विवाह के इच्छुक युवक युवती हैं, उनका 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक विवाह होने की संभावना है। और अगर आप सरकार से किसी कारण से जुड़े हैं, सरकारी नौकरी में हैं या राजनीति में है या सरकार से जुड़े प्रोजेक्ट वगैरह में काम करते हैं, तो इस समय आपको लाभ हो सकता है। और प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी, क्योंकि प्रेम का जो भाव है, पंचम भाव, उसमें नीचभंग राजयोग बन रहा है। शनि का इफेक्ट क्या होगा कि शनि क्योंकि पंचमेश स्वराशि के हैं, तो शनि आपको इस, ये गोचर आपको कंसेप्शन के लिए अच्छा है, संतान की प्राप्ति हो सकती है, प्रेम संबंध शुभ रहेंगे। और साथ ही जो लोग साइंस की फील्ड से हैं, जैसे डॉक्टर हैं, वैज्ञानिक हैं, रिसर्च करने वाले हैं, जिनकी पीएचडी वगैरह चल रही है, उनके लिए समय काफ़ी शुभ है। लेकिन इसके साथ ही कुछ सावधानी रखने की जरूरत है कि हो सकता है आपको जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर कुछ चिंता रहे, क्योंकि शनि की दृष्टि सप्तम भाव पर है, एक, दो, तीन, और शनि आपके पंचमेश होने के साथ षष्ठेश भी हैं, तो जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर कोई आपको चिंता हो सकती है और संतान से जुड़ी कोई समस्या आपको परेशान कर सकती है। साथ ही गुरु व शनि आपके पंचम भाव से संबंध बना रहे हैं आप, क्योंकि गुरु आपके बाधा स्थान का भी स्वामी है और शनि आपके छठे भाव का भी स्वामी है, तो पेट से संबंधित रोग आपको परेशान कर सकते हैं। अगर आपको पेट संबंधी रोग रहते हैं और आप लंबे समय से दवाई खा रहे हैं तो बिल्कुल उसमें सावधानी रखें। तो अब ये देख रहे हैं कि गुरु और शनि का ये तो प्रभाव है, हम देखें परिणाम क्या हुआ। परिणाम हमारे लिए बहुत अच्छा हुआ कि 5 नवंबर 2019 के बाद कन्या राशि के जातकों के लिए बहुत अधिक राहत का समय आया है। चाहे आप जॉब करते हो या व्यापार करते हो, ये 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 के बीच में आपके काम बन सकते हैं और कैरियर के लिए शानदार समय है। कैरियर में अभी तक आपको जो रुकावट आ गई थी, आप जॉब नहीं बदल पा रहे थे, कैरियर में प्रमोशन नहीं हो रही थी, उन सब के लिए अच्छी पॉजिटिविटी है। और एक बात की ध्यान और रखिए कि अगर आपकी जन्म कुंडली में जहाँ पर मकर राशि है, वहाँ पर जन्म के समय ही गुरु, बुध, शुक्र या शनि हो रखे हैं, कि जैसे यहाँ पे मकर राशि में बुध है आपकी जन्म कुंडली में या मकर राशि में शुक्र है, तो इसका मतलब यह है कि इन पे जब गुरु और शनि का गोचर चलेगा तो वो आपके लिए और अधिक पॉजिटिव होगा, क्योंकि गुरु शनि गोचर में जब जन्म कुंडली के गुरु, बुध, शुक्र या शनि पर चलते हैं तो और अधिक पॉजिटिविटी देते हैं। और उसके साथ ही अगर आपकी दशा बहुत शुभ हुई, दशा ऐसी लग्नेश और दशमेश बुध की हुई, आपके धनेश और भाग्येश शुक्र की हुई या लाभेश चंद्रमा की हुई, तो ऐसी स्थिति में आपके लिए गोचर और अधिक शुभ हो जाएगा। लेकिन अगर दशा नेगेटिव हुई, जैसे दशा आपकी अष्टमेश मंगल की हुई या द्वादश सूर्य की हुई या किसी ऐसे ग्रह की हुई जो छठे, आठवें या बारहवें भाव में बैठा है, नीच का है, शत्रु क्षेत्रीय है, षटवल में कमजोर है, अष्टक में भी गोच में भी पोजीशन कमजोर है, तो ऐसी स्थिति में आपको इस गोचर का उतना अधिक लाभ नहीं मिलेगा जितना दशा शुभ होने में मिलता। क्योंकि हम खाली गोचर से फलित नहीं करते, हमें गोचर के साथ साथ दशा को भी लगाना होता है। जब गोचर भी पॉजिटिव हो और दशा भी पॉजिटिव हो तो हमें रिजल्ट पॉजिटिव मिलते हैं। अगर गोचर पॉजिटिव हो और दशा नेगेटिव हो तो हमें रिजल्ट फिफ्टी परसेंट ही मिलता है। तो आपको इस कन्या राशि के जातक हैं और आपको इस गोचर का क्या प्रभाव मिलेगा ये इस पर निर्भर करता है कि आपकी कुंडली में, जन्म कुंडली में दशा किस ग्रह की चल रही है, उसके अकॉर्डिंग ही प्रभाव मिलेगा। तो दर्शकों, इस तरीके से मैंने आपको बताने की कोशिश की कि कन्या राशि के जातकों के लिए 5 नवंबर 2019 के बाद से जब से देवगुरु बृहस्पति नेगेटिव चल रहे थे, अब 20 नवंबर 2020 को देवगुरु बृहस्पति मकर राशि में आ गए हैं। हाँ, इसमें एक बात ध्यान रखने की जरूरत है कि 29 मार्च से लेकर 29 जून तक भी देवगुरु बृहस्पति मकर राशि में आए थे और आपके पंचम भाव में रहे थे। लेकिन ये वो समय था जब भारत में कोरोना काल शुरू हुआ था और देश में लॉकडाउन की स्थिति चल रही थी, सारे काम धंधे बंद थे और आप लोग घरों में बंद थे, तो इसलिए आपको इस गोचर का कोई इफेक्ट नहीं मिला, क्योंकि जब आप काम ही नहीं कर रहे थे तो आपको इफेक्ट क्या मिलेगा। लेकिन अब भगवान की दया से धीरे धीरे अनलॉक की प्रक्रिया चल रही है और कोरोना के कारण भी के बावजूद भी हम लोग घर से निकल रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में अब आपको इफेक्ट मिलेगा कि जो गुरु जो जो कि दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का अच्छा फल देते हैं, जब वो पंचम भाव में शनि के साथ बैठ के नीच भंग राजयोग बनाएंगे तो उसका रिजल्ट आपके कैरियर के लिए कितना अच्छा होगा। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतजार रहेगा। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।